होली आ रही है तो गुजिया के बिना ये त्यौहार बिल्कुल अधूरा है और बहुत ही परफेक्ट हलवाई स्टाइल जो गुजिया होती है, बिल्कुल सॉफ्ट, माउथ मेल्टिंग, अंदर से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो और बाहर से बिल्कुल क्रंची हो। इस तरह की गुजिया हम आपके साथ आज शेयर करेंगे। इसमें कुछ टिप्स होते हैं, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। आज की जो गुजिया की रेसिपी है वो बिल्कुल हलवाई स्टाइल है। इसको हम ऊपर से चाशनी भी लगाएंगे। आप दोनों तरीक़ों से बना सकते हैं, बिना चाशनी के भी और चाशनी के भी। आप देखिए कितनी ज़्यादा ये सॉफ्ट बनी है और जो गुजिया की ऊपर की लेयर है वो कितनी ज़्यादा क्रिस्पी है बाहर से और अंदर से अगर आप खाओगे तो बिल्कुल माउथ मेल्टिंग रहेगी। तो चलिए इसे बनाना हम शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने मैदा लेना है। तो मैदे को जब भी आप लोगे तो छान कर लोगे। सबसे पहले आपने स्टेनर लगा लेना है और यहाँ पे डेढ़ कप हम मैदा लेते हैं। मैंने एक कप पहले डाल दिया है, आधा कप बाद में डाला है। डेढ़ कप मैदे को हम अच्छी तरह छान लेते हैं। इसमें कोई गुठली वगैरह कुछ भी नहीं होना चाहिए। अब हम इसके अंदर डाल देते हैं थोड़ा सा बेकिंग पाउडर, दो चुटकी भर बेकिंग पाउडर डालना है और इसके अंदर होलसा बना लेते हैं एक। और अब हम घी डालेंगे। घी यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच डाले हैं, यानी कि एक चौथाई कप है ये, उतना ही हम इसके अंदर अब पानी डाल देते हैं। अभी सभी चीज़ों को आपने अच्छी तरह मिक्सअप करना है। पहले पानी आप पहले कम डालिएगा, अगर ज़रूरत पड़ेगी तो बाद में डाल लेंगे। ये जो डो बनाना है ये काफ़ी टाइट बनाना है हमें, ये डो ढीला नहीं होना चाहिए। अगर ढीला हुआ तो आपकी जो गुजिया है वो शेप नहीं लेंगी। मैं बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा एक-एक चम्मच पानी का ऐड कर रही हूँ। अगर मैं पहले ही डाल देती तो ये ढीला भी हो सकता था। अभी इसको डो को हमने बस अब और पानी नहीं डालना है, बहुत ही परफेक्ट सा बनाना है और डो हमारा टाइट होना चाहिए, एक चीज़ का ध्यान रखिएगा। डो बनाकर आपने इसको रेस्ट पे रख देना है आठ से दस मिनट के लिए। इस डो को आपने बहुत अच्छी तरह नीड करना है, इसमें जो क्रैक्स वगैरह हैं वो बिल्कुल नहीं होने चाहिए। डो हमारा स्मूथ हो जाए लेकिन थोड़ा टाइट ही रहे। अब हम इसको ढक कर रख देते हैं। एक गीला कपड़ा इसके ऊपर से रखेंगे और इसको रैप करके छोड़ देंगे हम दस मिनट के लिए। अब जब तक ये डो हमारा अच्छी तरह रेडी हो रहा है तब तक हम इसकी फिलिंग रेडी करेंगे। फिलिंग रेडी करने के लिए एक चम्मच देसी घी पैन में डाला है और उसके अंदर ड्राई फ्रूट्स कट करके डाल देते हैं। ड्राई फ्रूट्स आप अपनी पसंद के अनुसार कोई भी ले सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। अब घी के अंदर इनको अच्छा सा क्रिस्पी होने तक पकाना है, क्योंकि गुजिया के अंदर जो ड्राई फ्रूट्स होते हैं उनका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब इसको मैंने थोड़ा सा भून लिया है और बहुत ज़्यादा कलर नहीं लेके आना है, इसको हम कर लेते हैं साइड में। ये जो गुजिया बन रही है ये बन रही है हमारी मावा गुजिया। बहुत सारे लोग इसको सूजी के साथ बनाते हैं, बहुत सारे इसके अंदर कोकोनट की फिलिंग डालते हैं। अगर कुछ भी ना हो तो आपके घर में बर्फ़ी हो, अगर बर्फ़ी बची पड़ी हो तो उसकी फिलिंग भी आप कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने दो चम्मच सूजी के लिए हैं। सूजी को हम इसी घी में थोड़ा सा भून लेते हैं।
घी को मैंने साइड में निकाल लिया था। सूजी मैंने बहुत कम डाली है, अगर आप ज़्यादा डालना चाहते हैं वो डाल सकते हैं, लेकिन मुझे सूजी का टेस्ट थोड़ा कम चाहिए। यहाँ पे हमारा खोया ही लगेगा। तो सूजी को आप बहुत अच्छी तरह भून लीजिए, ये कच्ची नहीं रहनी चाहिए। जब ये भुन जाए तो ड्राई फ्रूट इसके अंदर ही मिक्स कर लें और एक मिनट के लिए और भून लें। तो देखिए बहुत ही अच्छा सा इसमें कलर आ गया है। बिल्कुल लो फ्लेम पे मैंने इसको भूना है। अब इसके अंदर डाल देती हूँ एक कप खोया। ये जो खोया है ये मैंने घर पे बनाया है। दो लीटर दूध लिया था मैंने, उसको अच्छी तरह पकाया है। तो पकाने के बाद जो ये थिक मटेरियल निकलता है इसको खोया बोलते हैं। इसको हमने इसके अंदर डाल दिया है, एक कप मैंने भर के डाला है। अब इसके साथ इसको मिक्स करेंगे और एक से दो मिनट के लिए पका लेंगे। बस इसको ज़्यादा नहीं पकाना है। और पकाने के बाद इसको हमने इस तरह प्लेट में निकाल लिया है और इसको ठंडा कर लेंगे, क्योंकि इसके अंदर जो मीठा डालना है वो ठंडा करके ही डालना है, गर्म में बिल्कुल नहीं डालेंगे। अब जो हमारी फिलिंग है वो ठंडी हो गई है और इसके अंदर डाल देते हैं सौंफ का पाउडर। सौंफ का पाउडर जो होता है गुजिया में एक बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर देता है, आप इसको ज़रूर डालिएगा। इलायची का पाउडर और सौंफ का पाउडर मैंने मिक्स करके बनाया हुआ है, वो डाल दिया है। और यहाँ पे अब दो से तीन चम्मच मैंने शुगर के डाले हैं। ये हमने पिसी हुई चीनी डालनी है, यहाँ पे साबुत चीनी का यूज़ बिल्कुल नहीं करेंगे। अब लीजिए फिलिंग हमारी रेडी हो गई है। इसको मैं हाथों से अच्छी तरह मिक्स कर देती हूँ। चीनी का कोई भी लम्प्स इसके अंदर नहीं होना चाहिए। इस तरह इसकी बाइंडिंग बहुत अच्छी आ गई है। अब हम डो को चेक करते हैं। डो को रखे हुए 10 से 15 मिनट हो गए हैं। अब डो हम इस तरह थोड़ा सा नीड कर लेंगे। डो हमारा बहुत ही बढ़िया है, टाइट है और बिल्कुल अंदर से स्मूथ है, किसी तरह का इसमें क्रैक्स नहीं है। अब हम इसको छोटे-छोटे पोर्शन में तोड़ लेते हैं। जितना पेड़ा हम रोटी के लिए बनाते हैं उससे आधा लीजिएगा और इतने छोटे-छोटे पोर्शन आपने कट कर लेने हैं। अब एक पीस को इस तरह उठाइए, अंदर की तरफ फोल्ड कीजिए और राउंड कर लीजिए। इस तरह के आपने पेड़े बनाने हैं। पेड़ों में भी बिल्कुल क्रैक्स नहीं होने चाहिए। अब हम इसको बेल लेते हैं। यहाँ पे एक पेड़े को हम चकले के ऊपर, कटिंग बोर्ड के ऊपर रखते हैं और इसको बेल लेते हैं। बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं बेलना है और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखना है। इसका शेप है जो आपने दो सभी साइड से बराबर रखना है, गोल कर लीजिए। और यहाँ पे इसकी जो थिकनेस है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना है, नहीं तो जो आपकी क्रंची बनेगी या आपकी गुजिया बनेगी बाहर से बहुत ही ज़्यादा मोटी सी लेयर ले लेगी और इसका टेस्ट नहीं आ पाएगा। अब इसी तरह आपने पहले सारी इस तरह छोटी-छोटी पूरियाँ बनाकर रख लेनी है। गुजिया हम दो तरीके से बनाएंगे, हाथों से बनाएंगे बिना मोल्ड के और फिर मोल्ड के साथ भी बनाएंगे। दोनों तरीके आपके लिए बेस्ट रहेंगे, जो मर्जी तरीका आप यूज़ कर सकते हैं। इस तरह मैं गुजिया की जो फिलिंग है उसके अंदर थोड़ी सी किशमिश डाल देती हूँ। मुझे किशमिश पर्सनली बहुत पसंद है, अगर आपको पसंद हो तो डालिएगा, अदरवाइज़ नहीं डालनी है तो इससे कोई ज़रूरी नहीं है कि किशमिश के बिना गुजिया नहीं बनती है।
अब हम इसको थोड़ा सा बाइंड कर लेते हैं। बाइंड करके इस तरह के छोटे छोटे रोल बनाकर रख लीजिए, बहुत ही ईजी हो जाता है। इस एक रोल को उठाओगे और रखोगे तो फटाफट से गुजिया हमारी बन जाती है। अब हम एक पूरी यहाँ से उठाते हैं। पूरी उठा के साइडों में लगाते हैं पानी। इसके एजिस पे आपने पानी लगा देना है। पानी लगाने के बाद इसके अंदर फिलिंग रखेंगे और फिर इसको फोल्ड कर देंगे। इस तरह फिलिंग को रखना है। फिलिंग उतनी रखनी है जितनी अच्छी तरह ये फोल्ड हो जाए। अभी मुझे थोड़ी सी फिलिंग ज़्यादा लग रही है, मैंने थोड़ी सी कम कर दी है। अब फिलिंग कम करने के बाद इसको इस तरह टर्न करेंगे और जो इसके किनारे हैं इनको आपस में सील कर देंगे। इस तरह गुजिया की जो फिलिंग को अच्छी तरह अंदर की तरफ कर दीजिए और इसके किनारे सील कर दीजिए। सील करने के बाद अगर तो ऐसे ही फ्राई करना है तो कर सकते हैं, लेकिन इसमें हल्का सा डिज़ाइन बनाएंगे तो अच्छा लगेगा। तो इसको हम थोड़ा सा इस तरह घुमाते हुए एक डिज़ाइन का शेप दे देते हैं। ये जो डिज़ाइन है नॉर्मली जब मार्केट से हम गुजिया लेते हैं वो यही वाला डिज़ाइन बनाते हैं। और जब मार्केट वाली गुजिया होती है उसके अंदर बहुत सारी चाशनी यानी कि बहुत सारा शुगर सिरप डाला जाता है। मैं तो उसको खा ही नहीं सकती हूँ क्योंकि उसके अंदर इतना ज़्यादा मीठा होता है, गला पकड़ लेता है। तो मुझे कम मीठे वाली बनानी है। देखिए मैंने फिलिंग के अंदर भी बहुत ही कम मीठा डाला है और जो चीनी की कोटिंग करेंगे हम बहुत कम करेंगे। जो हलवाई होते हैं होल मार के अंदर भी चाशनी भर देते हैं जिससे गुजिया हैवी हो जाती हैं। और यहाँ पे मार्केट में अगर खोए वाली मावे वाली गुजिया आप लेते हैं 900 से 1000 रुपये किलो है हमारे यहाँ तो। बाकी हर एरिया का अपना अपना रेट होता है। अगर आप इसको घर पर बनाओगे तो 200 से 250 में आपकी बहुत ही अच्छी सी और बहुत ही हैवी क्वांटिटी में आपकी गुजिया बन जाएगी। पूरी फैमिली इंजॉय करेगी और आपको बहुत ही बढ़िया लगेगा इसको बनाकर। इस तरह मोल्ड के अंदर रखकर भी इसको बनाकर रख सकते हैं। तो मैंने सारी गुजिया बना ली हैं। अब देखिए ये तो मेरी जो हाथ के साथ हमने शेप दे के बनाई है वो है, बाकी हमने मोल्ड के साथ भी सारी बना ली हैं। अब हमने घी को या तेल को गर्म होने के लिए रखना है। यहाँ पे सरसों के तेल का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है। कई लोगों के क्वेश्चंस होते हैं कि ऑयल कौन सा यूज़ करें। रिफाइंड ऑयल कोई भी यूज़ कर सकते हैं, सरसों का तेल बिल्कुल नहीं डालना है। अभी ऑयल के अंदर इसको डालिए, मीडियम से लो फ्लेम पे आपने तेल को गर्म करना है। तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा गर्म हुआ ऊपर से ये पक जाएंगी, अंदर से कच्ची रह जाएंगी। अब जब ये पक रही हैं तो ये ऊपर आ जाती हैं तेल के और इसको इस तरह टर्न करते जाना है बीच-बीच में और बहुत ही अच्छा सा कलर लेके आने तक पकाते रहना है। अब मैं बीच-बीच में एक-एक गुजिया इसके अंदर ऐड करती जाऊंगी, तो जो जो जल्दी पक जाएगी उसको हम निकालते जाएंगे और जो बाद में पकेगी उसको बाद में निकालेंगे। मैं तो एक-एक गुजिया को रेडी करके इसके अंदर बीच-बीच में डाल रही हूँ और बहुत ही अच्छा सा कलर इसको टर्न करते हुए लेके आना है हमने। और स्पेशली बोल रही हूँ गुजिया को हमने कम आंच पर सेकना है। तो इसके लिए चाशनी बना लेते हैं। एक कप हमने चीनी ली है और आधा कप इसके अंदर पानी का डाला है। पानी डालकर इसको हमने बॉयल आने देना है। यहाँ पे बिना तार वाली चाशनी बनेगी। तार वाली चाशनी आपने नहीं बनानी है क्योंकि अगर तार वाली बना लोगे तो गुजिया के ऊपर एक क्रंच वाली लेयर आ जाएगी, वो हमने नहीं लेके आनी है।
अब इसको हमने बहुत अच्छी तरह पकाना है। जब मैं इसको पका रही थी मैंने आधा चम्मच इसके अंदर नींबू का रस डाला था, जिसकी वजह से चाशनी हमारी जमेगी नहीं। और इस तरह आपने इसको चेक करना है, हल्की सी चिपचिपी होनी चाहिए, तार बिल्कुल नहीं होने चाहिए। अब देखिए ये गुजिया हमारी बहुत ही अच्छी सी पक गई हैं। अब हम इनको निकाल लेते हैं ऑयल में से। निकाल कर हमने इसको डायरेक्ट चाशनी में डालना है और सेकंड लॉट को भी हम इस तरह इसके अंदर पकने के लिए रख देते हैं। जब तक ये पक रही हैं तब तक पहले वाले लॉट को हमने चाशनी के अंदर डाल देना है। अब लीजिए सेकंड लॉट भी हमारा फ्राई हो गया है, इसको भी निकाल लेते हैं। जितनी भी गुजिया आपने बनानी है फ्राई करते जाएं, चाशनी में डालते जाएं। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में गुजिया बना रहे हैं, बहुत सारे लोग हैं आपके घर में या फिर गेस्ट आने हैं या आपने किसी को गिफ्ट करना है, तो आप इसके लिए चाशनी थोड़ी ज़्यादा बनाएंगे क्योंकि गुजिया अच्छी तरह डिप हो जानी चाहिए। अब इसको एक बार मैं अच्छी तरह घुमा लेती हूँ सभी साइड से। तो बस इतना ही करना था, ज़्यादा चाशनी में हम नहीं रखेंगे, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा सोक कर लेगी। जो हलवाई होते हैं वो इसके अंदर छेद कर देते हैं और चाशनी के अंदर डिप करते हैं प्रॉपरली। चाशनी में डिप करने से इसका वेट थोड़ा बढ़ जाता है और बहुत ज़्यादा मीठी भी हो जाती है। ऐसा मैं नहीं कर रही हूँ, मैं जस्ट एक कोटिंग ऊपर की तरफ दे रही हूँ बस। इसी तरह हम सारी गुजिया को कोटिंग दे देते हैं। कोटिंग देने के बाद सारी गुजिया मैंने बना ली हैं। आप देखिए कितनी बढ़िया ये हमारी गुजिया बनी है। ऊपर से थोड़ा सा ड्राई फ्रूट डाल दीजिए, मैंने इसके ऊपर से पिस्ता डाला है और बहुत ही बढ़िया सी, बहुत ही क्रिस्पी, अंदर से माउथ मेल्टिंग ये हमारी गुजिया बनकर तैयार हुई हैं। आप इसका शेप देखिए कितनी फूली फूली हैं। गुजिया के बिना होली का जो मज़ा है वो अधूरा है, मुझे तो ऐसा ही लगता है। और आप क्या करते हैं होली के दिन, क्या-क्या बनाते हैं? अभी होली को टाइम था इसलिए मैंने गुजिया बनाई है। होली वाले दिन तो चाट, पकौड़ी, दही भल्ले बहुत कुछ बनता है, वो भी हम बनाएंगे। तो देखिए कितनी बढ़िया, बिल्कुल फ्लफ़ी सी ये गुजिया हमारी बनकर तैयार हो गई है। और इसकी जो लेयर है वो मैं आपको एक बार तोड़कर भी दिखा देती हूँ। देखिए मैंने ज़रा सा इसको हाथ लगाया है और बहुत ही सॉफ्ट सी ये गुजिया हमारी टूट गई है और इसकी लेयर देखिए कितनी खस्ता बनी है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी है हमें ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you for watching. बनाइए गुजिया, सभी को खिलाइए और हैप्पी होली।